ओके, शायद लगता है कि आज वॉल्यूम में कुछ बहुत इशू आ गया था, क्योंकि मैंने शुरू में ना जय हिंद नहीं बोला था, है ना। मैं बस थोड़ी सी सुपरस्टिशंस भी हूँ, तो मुझे लगा कि ऐसा तो नहीं कि मैंने जय हिंद नहीं बोला और इसकी वॉल्यूम ही ठीक नहीं आई है। सेटिंग चेंज करी है मैंने, तो I want to check it, है ना। हाँ ओके, तो अब वॉल्यूम ठीक कर ली है बेटा, ठीक है ना। तो मुझे पता है बच्चे मेरे चले गए हैं थोड़े से, जिनके साथ हमने क्लास लगानी थी, बट अभी थोड़ा सा सेटिंग में कुछ गड़बड़ होने की वजह से बेटा ये प्रॉब्लम जो थी वो हो गई थी, ठीक है। तो अपनी क्लास हम फिर से स्टार्टिंग से स्टार्ट करेंगे जो हमने करना शुरू किया था, ठीक है। आप कमेंट लिख सकते हो, और अगर आप क्लास छोड़ के चले भी गए थे तो बेटा वापस भी आ सकते हैं, समझ में आ गया, ठीक है। तो we we started the class, है ना। हम्म, ओके, नहीं it is like this, okay. तो ऐसे अम, मैं मेरा ऐसा सुपरस्टिशन होता है ना, और वो कहीं ना कहीं काम में भी आता ही है बेटा। तो नो वॉइस इज गुड, अब मैंने चेक कर लिया है, तो हम अपनी क्लास को बेटा शुरू करेंगे, ठीक है। We are going to start our class, ठीक है, ओके, ठीक है। तो स्टार्ट करते हैं बेटा। यही कोट के साथ हमने क्लास को शुरू किया था, क्योंकि थोड़ी वॉइस की वजह से मैं ही थोड़ी सी कंफ्यूज जो थी बच्चे हो गई थी। हाँ अब ठीक है ना, हाँ, थोड़ी सेटिंग में कभी कभी हो जाता है बेटा। और वैसे भी ये ओबीएस के थ्रू जब आप लाइव स्ट्रीमिंग करते हो ना, तो ओबीएस बहुत ही कॉम्प्लिकेटेड एक आप समझ सकते हो कि एक स्ट्रीमिंग सॉफ्टवेयर है। तो बेटा मैंने आपकी क्लास ये कोट के साथ शुरू करी थी ना, और शायद मुझे लगता है कि इसका एग्जाम्पल मैंने खुद ही आज आप लोगों को दे दिया है, that is कि a little progress each day adds up to a big result. मतलब मेरी क्लास में कुछ गड़बड़ हो गई थी, बट मैंने क्लास नहीं छोड़ी because I have prepared this class, और मैं आपके लिए क्लास जो है ना वो तो लेके ही जाऊंगी, अदरवाइज उससे पहले मैं नहीं लीव करने वाली हूँ क्लास को, ठीक है। समझ में आ गया। तो आप भी day by day, day by day कुछ ना कुछ जो है बेटा वो ऐड कर सकते हो अपनी लाइफ में, न्यू स्किल सीख सकते हो, जिससे कि आपकी डेवलपमेंट भी बेटा बहुत ज़्यादा जो है वो हो सकती है। समझ में आ गया, ठीक है, ओके। तो क्वेश्चन हमने यहाँ से शुरू किया था, पहला क्वेश्चन जो आपने ऑलरेडी कर भी चुके हैं, आप समझ लो कि आपके लिए थोड़ी रिपीटेशन ही हो जाएगी। आपका क्वेश्चन था कि which site of Ukraine is listed in the world heritage in danger site, और ये हमने डिस्कस कर लिया था कि पोर्ट सिटी है बेटा, और इस टाइम में because of the Russia war ये किस में आ चुकी है, डेंजर में आ चुकी है। समझ में आ गया बेटा, ठीक है ना। इसीलिए इस टाइम इसको इंक्लूड करा गया है बेटा यूक्रेन के एंडेंजर्ड साइट्स में। यूक्रेन की अगर हम बात करते हैं तो मैं आपको एक बात बता रही थी कि यूक्रेन is a country जो 1991 में, कौन से ईयर में बेटा, इन 1991, ठीक है, 1991 में यूएसएसआर जब ब्रेक हुआ था after the cold war. Cold war के बारे में तो आपने सुना ही होगा। कोल्ड वॉर कब से स्टार्ट हुई थी बेटा? कोल्ड वॉर जो स्टार्ट हुई थी that was started after the second world war. कब शुरू हुई थी बेटा? सेकेंड वर्ल्ड वॉर के बाद शुरू हुई थी। और सेकेंड वर्ल्ड वॉर का जो टाइम था that is 1939 से लेके 45 के बीच में जो था बेटा इसका पूरा का पूरा टाइम था आपकी कोल्ड वॉर का, फर्स्ट वर्ल्ड वॉर का, ठीक है। फर्स्ट वर्ल्ड वॉर जब खत्म हुई बेटा तो आपकी कोल्ड वॉर शुरू हुई। कोल्ड वॉर जो थी बिटवीन रशिया एंड अमेरिका के बीच में थी, एक इनडायरेक्ट काइंड ऑफ वॉर थी जिसकी वजह से आपको पता है लॉस कितना हुआ था। रशिया ने 1991 में अपने 15 स्टेट्स को गवा दिया था, जो 15 देश बन गए थे बाद में जाके, और कोल्ड वॉर एंड हो गया था। कोल्ड वॉर तो अभी भी एंड नहीं हुआ है, रशिया और अमेरिका में अभी भी आपको पता है कितने क्लैशेस हैं। यूक्रेन इसका पार्ट बना इसी क्लैश का बेटा, नाटो की वजह से, ठीक है। आपको पेपर में यहाँ पे क्वेश्चन जरूर आ जाता है एक जो बहुत ही इंपॉर्टेंट है, that is related with the second world war, ठीक है। बहुत सारे आपके एग्जामिनेशन में बेटा इसके टाइम पूछ लिया जाता है, दैट इज 1939 से लेके 1945 के बीच में आपकी ये वॉर हुई थी। और ये वॉर बेटा दो पावर्स के बीच में हुई थी, ठीक है। एक आपकी पावर कौन सी थी, एक एलाइड थी और एक एक्सिस थी, और यही पावर्स अभी भी काम करती है, नो डाउट जियोपॉलिटिक्स में थोड़ा बहुत चेंज जो है वो ही आया है। एलाइड में आपके यूएसए, ठीक है, यूके, यूएसएसआर और फ्रांस, ये आपकी एलाइड की पावर्स की कंट्री होती थी। और एक्सिस की अगर हम बात करें बेटा तो एक्सिस में सबसे पावरफुल कंट्री जो थी आपकी, three countries were involve in this, एक जर्मनी थी, एक आपकी इटली थी, और the one more country and the name of that country was Japan, ठीक है ना। जापान पे तभी तो नागासाकी और हिरोशिमा में in the end of the second world war bomb गिराए गए थे, क्योंकि वो मान ही नहीं रहा था कि मैंने युद्ध को, लड़ाई को खत्म करना है। समझ में आ गया? तो आपकी यही सेकेंड वर्ल्ड वॉर जब खत्म हुई तो उसके बाद स्टार्ट हो गया कोल्ड वॉर। और अभी आप देख सकते हो बहुत सारी कंट्रीज हैं जो कोल्ड वॉर का शिकार बनी, उसमें अफगानिस्तान सबसे बड़ी कंट्री है। अफगानिस्तान की अगर आप हिस्ट्री पढ़ेंगे ना बेटा तो आपको पता लगेगा कैसे अमेरिका और कैसे यूएसएसआर के बीच में वो जो खींचातानी चल रही थी ना, उसकी वजह से इतनी बुरी हालत जो थी वो अफगानिस्तान की हो गई थी, ठीक है। तो यूक्रेन की जो यूनेस्को वर्ल्ड हेरिटेज साइट्स है उनको हम पढ़ रहे हैं इस टाइम, वो किस में आ चुकी है बेटा, डेंजर लिस्ट में जो है बच्चे वो आ चुकी हैं, ठीक है ना। ओके, नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं बेटा, what is the next question. आपका नेक्स्ट क्वेश्चन भी मैंने पिछली क्लास में, मतलब पिछले अभी जब हमारी थोड़ा सा प्रॉब्लम आ रही थी तो हमने डिस्कस कर लिया था कि this is one of the legendary film maker and Dada Saheb Phalke awardee, मतलब एक बहुत स्क्रीन प्ले राइटर, डायरेक्टर, ठीक है, ये सारे ही हैं। और इनको दादा साहेब फाल्के अवार्ड भी मिला है, which is the highest national award in the field of cinema, ठीक है। तो इनकी डेथ अभी रिसेंटली हुई थी बेटा सेकेंड February 2023 को, और इनका नेम है, नाम है के विश्वनाथ, ठीक है ना। आपके लिए ये नेम बहुत इंपॉर्टेंट है क्योंकि आपको पता है बेटा जब आप पेपर देने जाते हो ना तो आपको बड़े सारे क्वेश्चंस ऐसे भी आते हैं जिसमें आपको क्या पूछा जाता है, रिसेंट टाइम में जो डिसमाइज मतलब जितनी डेथ हुई रहती है ग्रेट पर्सनालिटीज की, ठीक है ना, चाहे वो स्पोर्ट्स के साथ रिलेटेड हो, चाहे वो आपके सिनेमा के साथ हो, या कोई लीडर हो, राइटर हो, पोएट हो, एस्ट्रोनॉट हो, साइंटिस्ट हो, वो कोई भी हो सकता है, ठीक है। तो सारे के सारे जो है बेटा आपको इनमें से क्वेश्चन जो है वो पूछे जाते हैं। ओके, नेक्स्ट क्वेश्चन पे फोकस करते हैं बेटा। आपका नेक्स्ट क्वेश्चन है, this is a very important question, आपको पेपर में आने की पॉसिबिलिटी भी इस क्वेश्चन की बहुत ज्यादा है। देखो क्वेश्चन क्या है आपका, याया सो लेक, ठीक है ना, अगर आपको हिंदी में देखना है तो आप देख सकते हो, याया सो झील which has been proposed as a first biodiversity heritage site। इसको क्या प्रपोज किया गया बेटा, पहली जैव विविधता विरासत स्थल। अब आपको पता है कि जैव विविधता होती क्या है, बायोडाइवर्सिटी होती क्या है, ठीक है ना। Biodiversity different kind of flora and fauna, पेड़ पौधे जानवर अलग अलग तरह के होते हैं। और जब कोई भी साइट बेटा इसमें कैटेगराइज की जाती है ना, जब किसी भी स्टेट की साइट को बायोडाइवर्सिटी हेरिटेज साइट में डाला जाता है तो सबसे पहले देखा जाता है कि वहां पे ऐसी कोई एनिमल्स, बर्ड्स जो एंडेंजर्ड हो, वल्नरेबल हो या एंडेमिक हो, जो वहीं पे पाए जाते हो, या उनकी पॉपुलेशन बहुत कम हो रही है, या उनको एक स्पेशल अटेंशन की ज़रूरत है, ठीक है, तो उसमें जो है ये साइट्स को डाला जाता है। और इसको इंक्लूड किया गया था बायोलॉजिकल डाइवर्सिटी एक्ट में, जिसको बोलते हैं which is also known as विविधता अधिनियम, ठीक है। बायोलॉजिकल डाइवर्सिटी एक्ट मींस विविधता अधिनियम। ये एक्ट कब पास किया गया था बेटा, ये एक्ट पास किया गया था 2002 में। कब पास किया गया था, 2002 में इसको पास किया गया था। समझ में आ गया, ठीक है। तो कौन सी स्टेट की साइट है बेटा जो ये लेक, ठीक है, याया सो लेक में इंक्लूड करी गई है? गोवा है, उत्तराखंड है, लद्दाख है, ये जे एंड के है। तो कौन सी साइट है बेटा, दैट इज लद्दाख, ठीक है ना। लद्दाख की ये झील है जिसको अभी इस टाइम बायोडाइवर्सिटी हेरिटेज साइट में डाला गया है। और किसके अंडर डाला गया है बेटा, ये बायोलॉजिकल डाइवर्सिटी एक्ट जो 2002 में पास हुआ था। समझ में आ गया बच्चे, ठीक है। ओके, नेक्स्ट क्वेश्चन पे हम चलते हैं। What is our next question? आपका नेक्स्ट क्वेश्चन है, आपका नेक्स्ट क्वेश्चन है बेटा कि which state signed an memorandum of understanding with Patanjali Foods Limited. किसके साथ साइन किया बेटा, पतंजलि फूड लिमिटेड के साथ, for the palm oil cultivation, ठीक है। उसमें वो क्या करेंगे बेटा, पाम ऑयल कल्टीवेशन करेंगे। रिसेंटली, रिसेंटली ये साइन किया है पतंजलि फूड लिमिटेड ने नागालैंड गवर्नमेंट के साथ। और यहाँ पे क्या प्रोड्यूस करेंगे बेटा, पाम ऑयल, ठीक है। क्या प्रोड्यूस करना है बेटा इन्होंने, पाम ऑयल। एक बात मैं आपको यहाँ बता दूं कि जो पतंजलि फूड है बेटा वो सिक्किम के साथ भी, मेघालय के साथ भी, मणिपुर के साथ भी, सभी के साथ काम करने वाली है। बट सबसे पहले उन्होंने जो साइन किया है that is with the Nagaland. किसके साथ साइन किया है बेटा, नागालैंड के साथ।
एक बहुत बड़ी न्यूज़ है जिसे अभी आपने सुन रखा होगा, या आप Current Affairs सुनते हैं तो आपको पता होगा कि परवेज मुशर्रफ जो पाकिस्तान के एक मिलिट्री डिक्टेटर होते थे, उनकी अभी 78 इयर्स में उनकी डेथ हो गई है, ठीक है ना। तो उनकी डेथ मतलब ये बताती है पूरे वर्ल्ड को कि वर्ल्ड मतलब हम कितने भी अपॉर्चुनिस्ट हो सकते हैं, ठीक है ना, हम कितने भी चाहें तो अपने लिए मतलब किसी की भी फीलिंग्स को, किसी भी चीज़ को हद पार कर सकते हैं, लेकिन अल्टीमेटली गॉड से आगे कुछ नहीं होता। तो मतलब बंदा तो वो भी चला ही गया ना, ठीक है ना। पता है आपको बेनज़ीर भुट्टो के असैसिनेशन में उनका हाथ था। 1999 के बाद पाकिस्तान में उन्होंने मिलिट्री कू किया था और वहाँ की डेमोक्रेटिकली इलेक्टेड गवर्नमेंट को हरा हटा के खुद सारा जो था बेटा अपने हाथ में, फिर उसी देश की जो जुडिशरी सिस्टम था उन्होंने उसको ही मर्डरर अपने देश में नज़रबंद कर दिया, पहले उनको मौत की सज़ा दे दी। तो मतलब उनकी लाइफ, ऐसे लोगों की लाइफ ना हमारे लिए एक एग्जाम्पल होती है। किस चीज़ का एग्जाम्पल होती है? कि we must be a man of values, ठीक है ना। हमें जिस काम के लिए भगवान ने भेजे आपको, आप किसी भी पोस्ट पे हो, चाहे आप मिलिट्री डिक्टेटर मतलब मिलिट्री हेड हो, चाहे प्राइम मिनिस्टर हो, चाहे आप एक पियन हो, चाहे आप एक टीचर हो, डॉक्टर हो, तो जो हमारा काम है वो हमें बहुत ईमानदारी से करना चाहिए, क्योंकि death is the end of everything. तो जब अल्टीमेटली एंड में मर ही जाना है ना, जब सब कुछ खत्म ही हो जाना है बेटा, तो तो क्या ही फायदा है मतलब ऐसे फालतू के काम करके, ठीक है। चलो ये नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं बेटा। नेक्स्ट क्वेश्चन हमारा कौन सा है कि विच कंट्री हैज अनाउंस्ड, ठीक है, that it will remove the portrait of the British monarch Queen Elizabeth II from its, from its eight dollar five bank notes. कि कौन सी कंट्री ने बोला है कि जो थोड़े बहुत उनके जैसे अभी आपने इंडिया में देखा ना, कितनी सारी जगहों के नाम बदल दिए जाते हैं, स्पेशली जो हमें कॉलोनियल रूल की याद दिलाते हैं कि हम गुलाम थे, गुलामी की वो जो एक जड़ें हैं ना, उनको ख़त्म करने के लिए वो नाम बदलना बहुत ज़रूरी है। विरोध बहुत होता है, पर कोई मेरी पूछे बेटा अकॉर्डिंग टू मी, तो मुझे लगता है कि नहीं, नाम बदले जाने चाहिए, क्योंकि वो कहीं ना कहीं हमें बार बार याद दिलाते हैं कि हम गुलाम भी थे, ठीक है ना। तो वैसे ही कौन सी कंट्री ने ये डिसाइड किया कि वो अपने ए डॉलर मतलब डॉलर फाइव का जो नोट है, बैंक नोट है, उसमें से क्वीन एलिजाबेथ का नेम जो है बेटा वो हटा देंगे। तो आपने मुझे बताना है कि वो कौन सा है, कनाडा है, फ्रांस है, सिंगापुर है या ऑस्ट्रेलिया है। What is the name of that country, ठीक है, उस कंट्री का नाम क्या है, ठीक है, उस कंट्री का नाम क्या है। I can see your messages on my phone बेटा, इसलिए थोड़ा मेरे को थोड़ा झुकना पड़ता है, but soon I make some provision कि मुझे इतना झुकना ना पड़े इसके लिए। The right answer is Australia. इसका सही आंसर क्या है बेटा? ऑस्ट्रेलिया इसका बिल्कुल सही आंसर है। अगर आप में से कोई मुझे बता सकता है कि ऑस्ट्रेलिया वर्ल्ड में कौन से नंबर की लार्जेस्ट कंट्री है एरिया वाइज, कैसे बोला बेटा मैंने? एरिया वाइज, ठीक है ना, एरिया वाइज कौन से नंबर की कंट्री है, तो अगर आप चाहे तो मुझे इसका मैसेज मतलब कमेंट बॉक्स में लिख सकते हैं। बट मैं आपको एक छोटा सा ट्रिक बताऊं यहाँ पे, ठीक है ना, छोटा सा ट्रिक है, बहुत छोटा सा, जिससे आप बड़े आराम से इसको याद कर सकते हो कि कैसे आपकी एरिया वाइज कंट्री जिसमें सेवन्थ नंबर पे इंडिया स्टैंड करती है, किसके हिसाब से, एरिया वाइज, ठीक है ना। पॉपुलेशन के हिसाब से तो इंडिया आपको पता ही नंबर वन पे जो अभी आ चुकी है, ठीक है ना। तो मैं आपको यहाँ पे लिख के दिखाती हूँ, रुक चीन, ठीक है ना, छोटा सा ट्रिक है। ओके, एक बार इसको हटा के ना फिर क्लियर सा लिख के दिखाती हूँ आपको, ठीक है ना। यहाँ पे, यहाँ पे देखना, रुक चीन आया भारत, ठीक है ना। ये आपको अगर आप इस ट्रिक से याद करेंगे तो आपको एरिया वाइज जो है वो सभी कंट्रीज को याद करना थोड़ा सा इजी हो जाता है। कैसे, मतलब अगर आपको आर से याद करना हो तो दैट रू से मीन रशिया, ठीक है ना, क से कनाडा, ठीक है ना। उसके बाद फिर आपके पास क्या आ जाता है बेटा, चाइना, ठीक है ना। ए से फिर आपके पास यूएसएसए, ठीक है ना। और यहाँ से अब रुक चीन आया भारत, आया अब भारत, ठीक है ना। अब करना है बेटा यहाँ पे, ठीक है। तो अब आपका रशिया हो गया, कनाडा हो गया, चाइना हो गया, यूएसए हो गया, ठीक है, देन योर ब्राजील, ठीक है ना। फिर उसके बाद ए से ऑस्ट्रेलिया और लास्ट में इंडिया। तो ये आपके लिए एक छोटा सा ट्रिक है जिससे आप याद कर सकते हैं इन सभी कंट्री को, कैसे कि रुक चीन आया अब भारत। तो एरिया वाइज आपको सभी कंट्रीज को याद करना होगा तो आपको इनको याद करना जो है बेटा वो क्या हो जाएगा, थोड़ा बहुत इजी हो जाएगा, आप बहुत इजीली इनको याद कर पाएंगे, ठीक है। तो ऑस्ट्रेलिया जो है वो एरिया वाइज अगर हम बात करें ऑस्ट्रेलिया की तो आप यहाँ पे देख सकते हो बेटा कि दिस इज ऑस्ट्रेलिया. और ऑस्ट्रेलिया बेसिकली जो है वो क्या चीज़ है बेटा, ऑस्ट्रेल-, ऑस्ट्रेलिया कोई कॉन्टिनेंट नहीं है, जो हमारा कॉन्टिनेंट है दैट इज ओशिनिया। कॉन्टिनेंट का नाम क्या है बेटा, ओशिनिया है। लेकिन ओशिनिया में सबसे बड़ा जो आइलैंड आता है हमारा वो कौन सा आता है बेटा, ऑस्ट्रेलिया आता है। समझ में आ गया, ठीक है ना। वैसे ही चार आइलैंड से मिलके बना है, उनके बारे में आप जानते हैं, ऑस्ट्रेलिया है, मेलानेशिया है, पोलिनेशिया और माइक्रोनेशिया। ये सारे छोटे छोटे से आपको यहाँ पे आइलैंड्स दिख रहे होंगे, ठीक है, आर्कियोपेलिगियो दिख रहे होंगे। ये सारे मिलके आपका क्या बनाते हैं बेटा, ओशिनिया बनाते हैं। तो ओशिनिया में सबसे बड़ा आइलैंड जो है वो ऑस्ट्रेलिया है, इसलिए ऑस्ट्रेलिया को जो है बेटा वो हम क्या बोलते हैं, ऑस्ट्रेलिया को हम ऐसा भी बोल देते हैं कि this is the continent, but ये कॉन्टिनेंट जो है बेटा वो नहीं है, ठीक है ना। बेसिकली ये क्या है, ये सिक्स लार्जेस्ट कंट्री है एरिया वाइज, और वैसे इसका जो कॉन्टिनेंट है वो ओशिनिया है, जो चार छोटे-छोटे या, या बड़े-बड़े या फिर आर्कियोपेलिगियो अलग-अलग आइलैंड्स को मिला के जो है बेटा वो जोड़ के बना है, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं कि world wetlands day is observed on which year, ठीक है। एवरी मतलब on which day every year, हम हर साल जो है वो वर्ल्ड वेटलैंड्स डे कब ऑब्जर्व करते हैं, जून थर्टी, थर्टी फर्स्ट, फर्स्ट फेब और सेकेंड फेब। कब सेलिब्रेट करते हैं बेटा, तो this is celebrated on the second Feb every day. Wetlands आप लोग जानते ही हैं, वेटलैंड्स किसको बोलते हैं, <clears throat> जितने भी मार्शी एरिया होते हैं, ठीक है ना, मार्शी एरिया से आप समझते हैं जितने भी दलदली एरिया होते हैं ना बेटा, these are known as a wetlands. समझ में आ गया, ठीक है। इनको हम क्या बोलते हैं बेटा, वेटलैंड्स बोलते हैं, ठीक है। और सेकंड थिंग क्या है बच्चे कि जो वेटलैंड आप बोल सकते हो कि वेटलैंड जब सबसे पहले साइन हुआ था ये कमीशन, तो इसको रामसर कमीशन के नाम से भी, कन्वेंशन, सॉरी क्या कन्वेंशन, ठीक है, किसके नाम से जानते हैं, रामसर कन्वेंशन के नाम से भी जानते हैं, बिकॉज रामसर एक ईरान में क्या थी बेटा, सिटी थी, ठीक है, थी नहीं अभी भी है। रामसर जो है वो ईरान में एक सिटी है जहाँ पे ये वेटलैंड कन्वेंशन साइन किया गया था। वर्ल्ड के जितने भी मार्शी एरियाज है जिनकी बायोडाइवर्सिटी बायोलॉजिकल बैलेंस के लिए बहुत इंपॉर्टेंट है, उनको सेव किया जाता है, वहाँ के फ्लोरा एंड फौना को सेव किया जाता है। तो 1971 में इसको साइन किया गया था और 1975 में बेटा ये इफेक्ट में आया था और 1981 में इंडिया इसका क्या बना था बेटा, पार्ट बना था, ठीक है ना। At at this time India में जो टोटल वेटलैंड्स हैं 2075, टोटल वेटलैंड्स कितने हैं बेटा इस टाइम हमारी कंट्री में 75, बिकॉज 75th इंडिपेंडेंस, 75 हमने इंडिपेंडेंस डे मना लिया ना, तो उसी के लिए हमने वेटलैंड्स की जो पॉपुलेशन है, मतलब उनका जो नंबर है सॉरी, वो भी हमने कितना पहुंचा दिया, 75 पहुंचा दिया, ठीक है। तो ये एक बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन आपको वेटलैंड में से बहुत सारे Competitive exams में पूछा जाता ही है कि रामसर कन्वेंशन क्या था। अगर थोड़ा आप और हायर लेवल का एग्जाम देंगे तो थोड़ा और इलेबोरेट करके पूछ लेते हैं इसके अंदर, ठीक है ना। आपकी जो चिल्का लेक है उड़ीसा की और आपका जो क्योलादो राजस्थान में है, वो आपके पहले वेटलैंड्स हुआ करते थे, ठीक है। सबसे पहले उन्हीं को वेटलैंड्स बनाया गया था 1981 में इंडिया के अंडर द रामसर कन्वेंशन। और आपका Renuka which is in Himachal Pradesh, that is the shortest wetland, वो सबसे छोटा बेटा वेटलैंड है, ठीक है। गुड इवनिंग अदिति बेटा, कैसे हैं आप? नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं बेटा, what is our next question? Our next question is कि who inaugurated the biggest book fair of Bangladesh? Bangladesh का सबसे बड़ा बुक फेयर है, इसका नाम है इकुशे बोई मेला इन ढाका। तो ऑब्वियस है कि जो बांग्लादेश की चीफ प्राइम मिनिस्टर है दैट इज शेख हसीना, उन्होंने बेटा ये सबसे बड़ा बांग्लादेश का सबसे बड़ा बुक फेयर है, ठीक है ना। और बांग्लादेश के बारे में वैसे भी आपने सुना होगा कि वो राइटिंग में काफ़ी अवार्ड्स भी उनको पीछे मिले, पीछे मिल चुके हैं और इसमें वो काम भी बहुत अच्छा जो है बेटा वो करते हैं, ठीक है ना। यहाँ पे मैंने आपको इसकी सिर्फ थीम बतानी थी कि परहैप्स अगर आप कोई क्वेश्चन अभी रिसेंटली देने वाले हैं तो आपको इस बुक फेयर की थीम जो है बेटा वो भी पूछी जा सकती है, ठीक है। तो अगर आप देखेंगे theme of this book fair is Poro Boi Goro Desh, ठीक है ना, दैट इज बंगा बांदुर बांग्लादेश। तो ये इनकी अपने बंगाली लैंग्वेज में ही थीम है। दो आपके लिए अभी रिसेंटली आप एग्जाम दोगे तो थीम मैं नहीं बोलूंगी कि इतनी इंपॉर्टेंट है, आपको पूछी जाएगी बांग्लादेश के, बट फिर भी कहीं ना कहीं आप इसको माइंड में रख सकते हैं, क्योंकि अभी जो Competitive Exam हो रहे हैं ना उसमें एग्जामिनर का एक ही मोटिव होता है बेटा। सबसे बड़ा मोटिव क्या होता है कि आपको पेपर से बाहर करना है, मतलब कंपटीशन से बाहर करना है। कंपटीशन से बाहर करने के लिए क्या करेंगे, सबसे इंपॉर्टेंट चीज़ क्या है, आपको क्वेश्चन ही ऐसे डालेंगे जो, जो, जो आपने एक्चुअली सोचा होगा कि आपको एग्जामिनेशन में नहीं आ सकते हैं, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं बेटा। योर नेक्स्ट क्वेश्चन इज कि which country trade and investment commission has signed a memorandum of understanding with CII to collaborate on a technical vocational education and training, ठीक है ना। Technical and vocational education training के बारे में तो आप जानते ही हैं, न्यू एजुकेशन पॉलिसी में सबसे बड़ी बात बेटा ये बोली गई है, ठीक है ना। और न्यू एजुकेशन पॉलिसी की अगर मैं आपको बात बताऊं तो अभी रिसेंटली जो आईएएस के इंटरव्यू हो रहे हैं ना, उसमें भी न्यू एजुकेशन पॉलिसी में से बहुत सारे क्वेश्चन जो है वो पूछे जा रहे हैं। न्यू एजुकेशन पॉलिसी में से ना बेटा बहुत सारे क्वेश्चन आपको ऐसे एग्जामिनेशन में पूछे जा रहे हैं, ठीक है। तो आप यहाँ पे देख सकते हो कि न्यू एजुकेशन पॉलिसी में किस चीज़ को इंपॉर्टेंस दी गई है, वोकेशनल एजुकेशन एंड ट्रेनिंग को, ठीक है। तो आपने बताना है कि जो आपकी इंडियन इंडस्ट्री की कन्फेडरेशन है, confederation of the Indian industry that is CII, उन्होंने बेटा ये, ये जो आपका वोकेशनल एजुकेशनल एंड ट्रेनिंग है कौन सी कंट्री के साथ साइन किया है, जिसमें क्या रहेगा बेटा, ये लोग जो है यहाँ के लोगों को, मतलब यहाँ के बच्चों को वोकेशनल ट्रेनिंग देंगे बहुत सारी फील्ड्स में। समझ में आ गया, ठीक है। तो राइट आंसर क्या होगा बेटा इसका, दैट इज ऑस्ट्रेलिया। और यहाँ पे एक चीज मैंने आपको जरूर बत-, बताना चाहूंगी which is very important to you, वो क्या चीज है बेटा, दैट इज कि किस पे फोकस करेगी बेटा, training standards and the delivery in allied health, mining, IT, cyber security, renewable energy, logistic, supply chain and water management. ये सारे टॉपिक्स पे आपकी जितने भी टॉपिक्स है ना बेटा, आप इनको देख सकते हैं, इन सब पे ये फोकस करने वाली है। ओके, हाँ पीडीएफ भी बेटा मैं आपको अपलोड यहाँ पे कर दूंगी, ठीक है। I will upload the PDF too, so that आपको जो है।